ओम शांति। आज बाबा के 14 जून 2021 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज बाबा घर चलने की तैयारी हम सबको बता रहे हैं कि बच्चे घर चलना है, बाबा के साथ चलना है, तो इस पुरानी दुनिया से बेहद का वैराग होना चाहिए। बाबा सर्व समर्थ है, सर्वशक्तिवान है, फिर भी माया रावण के विघ्न क्यों पड़ते हैं? बाबा ने इसका अर्थ बताया, क्योंकि माया रावण भी बहुत तीखा है। जब जब सतयुगी राज्य की स्थापना होती है तो ये विघ्न तो पड़ते ही हैं। पतित दुनिया को पावन दुनिया में बदलना है तो उसके लिए विघ्नों का आना ये भी ड्रामा में नोंद है। हमें विघ्नों से घबराना नहीं है। गीत चला ओ दूर के मुसाफिर, हमको भी साथ ले ले। बाबा ने कहा बाबा दूर देश का मुसाफिर है, अब वो यहाँ टेम्परेरी इस ब्रह्मातन में आया है। आप सबको अपना स्थायी शरीर है, लेकिन शिव बाबा ब्रह्मातन में टेम्परेरी रूप से आए हैं, आकर के सतयुगी राज्य की स्थापना कर रहे हैं। बाबा कहते ये आपकी ईश्वरीय फैमिली है। जब शिव बाबा ब्रह्मा तन से आके ज्ञान देते हैं तो आप कहलाते हो ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ। जब बहुत सारे हो जाते तो कहते हैं पलटन हो गई। तो यहाँ भी बाबा कहते हैं बाबा के बहुत सारे बच्चे हैं, ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ हैं, जो बाबा से वर्षा लेने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। ये ईश्वरीय फैमिली है, यहाँ पर आप आत्मा रूप में भाई भाई हो। बाबा सदगति का मंत्र देते हैं कि अपने को आत्मा समझ, मुझ बाप को याद करो। और कोई भी ये सदगति का मंत्र नहीं देते हैं, क्योंकि देह अभिमान में रहते हैं। आत्मा रूपी सुई पर जैसे जंक उतरती है तो उसको बाबा की तरफ खींच होने लगती है। कोई कोई बच्चे पूछते हैं क्या हम माला का मणका बनेंगे? बाबा कहते माला का मणका कौन बनेंगे? पहले अपने दिल से पूछो कि मुझे एक बाबा की याद रहती है। सीधा ही किसी को कहेंगे नहीं बनेंगे तो हार्ट फेल हो जाएंगे। हर एक अपने आप को चेक करे कि मेरे दिल में क्या एक बाबा याद रहता है। बाबा के सिवाय कहीं और बुद्धि ना जाए, तब माला का मणका बनेंगे। ये पुरानी दुनिया है, कब्रिस्तान बननी है, सब कुछ नष्ट होने वाला है, इसलिए खुशबूदार फूल बनना है। बाबा सतयुगी बगीचा बना रहे हैं। जो बच्चे याद में रहते हैं, दूसरों को बाबा की याद दिलाते हैं, ऐसे बच्चे ही खुशबूदार फूल हैं, उन्हें देखकर बाबा भी बहुत खुश होते हैं। स्वमान में रहकर देह अभिमान को समाप्त कर देना है। जितना जितना जो आत्मा स्वमान में रहती है उतना देह भान समाप्त हो जाता है और वो सफलता मूर्त बन जाती है। तपस्या करनी है तो अब कोई बहाना नहीं देना, समय को बचाना है। आज हम अपने ऊपर अटेंशन देंगे, क्या सचमुच मैं तपस्या करना चाहता हूँ, करना चाहती हूँ, तो उसके लिए कोई भी बहाने, कोई भी कारण नहीं देना है। एक ही लक्ष्य रखना है कि मैं तपस्वी मूर्त आत्मा हूँ, मुझे तप करना ही है। मैं तपस्वी मूर्त हूँ, मुझे तप करना ही है। अब सुनते हैं मुरली विस्तार से। बाबा कहते मीठे बच्चे बाप के साथ साथ तभी चल सकेंगे जब इस पुरानी दुनिया से बेहद का वैराग होगा। बाबा के साथ साथ परमधाम में तब चल सकेंगे जब इस पुरानी दुनिया से बेहद का वैराग होगा। क्वेश्चन है, भगवान समर्थ होते हुए भी उसके रचे हुए यज्ञ में विघ्न क्यों पड़ते हैं? क्यों पड़ते हैं विघ्न? क्योंकि रावण भगवान से भी तीखा है। जरूर जब उसका राज्य छीना जाएगा तो वो विघ्न डालेगा ही। शुरू से लेके ड्रामानुसार इस यज्ञ में विघ्न पड़ते ही आए, पड़ने ही हैं। हम पतित दुनिया से पावन दुनिया में ट्रांसफ़र हो रहे हैं तो ज़रूर पतित मनुष्य विघ्न डालेंगे। जब हम पतित दुनिया से पावन दुनिया में ट्रांसफ़र हो रहे हैं तो ज़रूर पतित मनुष्य विघ्न डालेंगे। गीता दूर के मुसाफिर हमको भी साथ ले ले। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने गीत की लाइन सुनी। जैसे वेद शास्त्र आदि भक्ति मार्ग का रास्ता बताते हैं, वैसे गीत भी थोड़ा रास्ता बताते हैं। वह तो कुछ समझते नहीं, शास्त्रों की कथाएं आदि सुनना वो जैसे है कनरस। अब बच्चे जानते दूर देश का मुसाफिर किसको कहा जाता है। आत्मा जानती है हम दूर के मुसाफिर हैं, हमारा घर शांति धाम है। हम दूर के मुसाफिर हैं, हमारा घर शांति धाम है। मनुष्य इन बातों को नहीं समझे तो गोया कुछ नहीं समझे। बाप को न जानने से सृष्टि चक्र को कोई नहीं जानते। ये आत्मा समझती है कि शिव बाबा कहते मैं टेम्परेरी जीव आत्मा बनता हूँ, तुम स्थायी जीवात्मा हो, मैं सिर्फ संगम पर टेम्परेरी जीवात्मा हूँ। सो भी तुम्हारे माफिक नहीं बनता, मैं इस जीव में प्रवेश करता हूँ अपना परिचय देने के लिए, नहीं तो तुमको परिचय कैसे मिले। मैं ब्रह्मा तन में प्रवेश करता हूँ तुम बच्चों को परिचय देने के लिए, नहीं तो मैं कैसे परिचय दूँ। बाबा ने समझाया, रूहानी बाप एक ही है जिसको शिव बाबा अथवा भगवान कहते हैं, दूसरा कोई भी नहीं जानते। इसमें पवित्रता का भी बंधन है, बड़े बड़ा बंधन है अपने को आत्मा समझना। जिस दूर के मुसाफिर पतित पावन को भक्ति मार्ग में याद करते हैं, वह रूहानी बाप समझाते, मैं सबको ले चलूँगा, किसी को भी छोड़ के नहीं जाऊँगा। वापस तो जाना ही है, प्रलय भी नहीं होनी, भारत खंड तो रहता ही है, भारत खंड का कभी विनाश नहीं होता। सतयुग आदि में सिर्फ भारत खंड ही रहता है। कल्प के संगम पर जब बाबा आते हैं तो आदि सनातन देवी देवता धर्म स्थापन होता है। जब शिव बाबा आते हैं तो आदि सनातन देवी देवता धर्म स्थापन करना होता, बाकी सब धर्म अनेक अधर्म विनाश होने हैं। तुम भी आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करने में मदद कर रहे हो। गीत में सुना, कहते बाबा हमको भी साथ ले चलो। बाबा कहते हैं ऐसे साथ में कोई चल ना सके जब तक पुरानी दुनिया से वैराग ना हो। ऐसे कोई चल ना सके जब तक पुरानी दुनिया से वैराग ना आए। नया मकान बनता है तो पुराने से दिल टूट जाती है। जान तो ये पुरानी दुनिया ख़त्म होनी है, अब नई दुनिया में चलना है। जब तक सतो प्रधान नहीं बनेंगे तब तक सतो प्रधान देवी देवता बन नहीं सकेंगे। इसलिए बाबा बार बार समझाते, अपने को आत्मा समझ बाबा को याद करते रहो। सदगति करने वाला दूर का मुसाफिर आया हुआ है, उनको दुनिया नहीं जानती। सर्वव्यापी कह दिया। अब तुम बच्चे नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जानते हो कि हम शिव बाबा की संतान हैं। आते भी हैं तो समझते हैं हम बाप दादा के पास जाते हैं, तो ये फैमिली हो गई। जब आते हैं तो कहते हैं हम बाप दादा के पास आए हैं, तो ये भी एक फैमिली हो गई। ये ईश्वरीय फैमिली है। किसी को बहुत बच्चे होते हैं तो बड़ी पलटन हो जाती है। शिव बाबा के बच्चे जो इतने बीके भाई बहन हैं, ये भी बड़ी पलटन हो जाती है। ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ सब जानते हैं हम बेहद बाप से वर्षा लेते हैं। शास्त्रों में दिखाते हैं पांडवों और कौरवों ने खेल खेला।
राजाई दांव पर रखी। अब राजाई ना कौरवों की ना पांडवों की, ताज आदि कुछ भी नहीं। दिखाते उनको शहर निकाला मिला, हथियार आदि छिपाकर जाए रखा। यह दंत कथाएं, ना पांडव राज्य है ना कौरव राज्य है, ना उनकी आपस में लड़ाई चली है। लड़ाई राजाओं की लगती है, ये तो भाई भाई हैं। लड़ाई हुई कौरवों और यौवनों की, बाकी भाई एक दो को कैसे ख़त्म करेंगे। दिखाते पांडव कौरव लड़े, बाकी पांच पांडव बचे और कुत्ता रहा, वह भी सब पहाड़ पर गल मरे। खेली खलास, राजयोग का अर्थ ही नहीं निकला। दिखाते हैं एक कुत्ता बचा, पांच पांडव बचे, पहाड़ों पर गल मरे, फिर तो खेली क्लास। बाबा इसका भी अर्थ बताते हैं, ऊंची स्थिति में रह के शरीर छोड़ना, उसका यादगार दिखाया पहाड़ों पर गल मरना, तपस्या करके देह अभिमान को गला देना। राजयोग का अर्थ ही नहीं निकलता इससे तो। अब तुम बच्चे जानते हो बाबा कल्प कल्प आकर एक धर्म की स्थापना करते हैं। बुलाते पतित पावन बाबा आओ, आकर पतित से पावन बनाओ। सतयुग में सूर्यवंशी राजधानी होती है, ब्रह्मा द्वारा विष्णुपुरी की स्थापना हो रही है। अब बाबा आए हैं तो उनके डायरेक्शन पर चलना है, कमल पुष्प समान पवित्र रहना है। कन्याओं को तो नहीं कहेंगे कि गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान रहो, वो तो है ही पवित्र। ये गृहस्थियों के लिए कहा जाता है। कुमार कुमारियों को तो शादी करनी नहीं चाहिए, नहीं तो वो भी गृहस्थी बन जाएंगे। कुछ गंधर्वी विवाह का नाम भी है। कन्या पर मार पड़ती है तो लाचारी हालत में गंधर्वी विवाह कराया जाता। वास्तव में मार भी सहन करनी चाहिए, परंतु अधर कुमारी नहीं बनना चाहिए। बाल ब्रह्मचारी का नाम बहुत है, शादी की तो हाफ पार्टनर हो गई। कुमारों को कहा जाता तुम तो पवित्र रहो, गृहस्थ व्यवहार वालों को कहा जाता गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान पवित्र बनो। उनको ही मेहनत हो, उन्हों को ही मेहनत करनी होती। शादी न करने से बंधन नहीं रहेगा। कन्या को तो पढ़ना है और ज्ञान में बहुत मजबूत रहना है। छोटी कुमारियां जो सगीर हैं उनको हम ले नहीं सकते, वो अपने घर में रह के पढ़ सकती हैं। जिनकी आयु अभी कम है उनको यज्ञ में समर्पित नहीं कर सकते, घर में रहते उनको दोनों पढ़ाई पढ़नी है। माता पिता ज्ञान में आए तो सगीर को ले सकते हैं। ये तो स्कूल का स्कूल है, घर का घर है और सत्संग का सत्संग भी है। सत माना एक बाप जिसके लिए कहते हैं वो दूर के मुसाफिर, आत्मा गोरी बनती है। बाबा कहते हैं मैं मुसाफिर सदा गोरा हूँ, प्योरिटी में रहने वाला हूँ।
मैं आकर सब आत्माओं को पवित्र गोरा बनाता हूँ, और तो कोई ऐसे मुसाफिर है नहीं। बाबा समझाते, मैं आया हूँ रावण राज्य में, शरीर भी पराया है। तुम्हारी आत्मा कहेगी ये हमारा शरीर है। बाबा कहेंगे ये हमारा शरीर नहीं है, ये इनका शरीर है। निराकार शिव बाबा क्या कहेंगे ब्रह्मा तन में बैठे हुए कि ये ब्रह्मा का शरीर है, मेरा नहीं है। ये पतित शरीर हमारा नहीं है। आते ही हैं इनके बहुत जन्मों के अंत के जन्म में। जो नंबर वन पावन था वही नंबर लास्ट अंत में विकारी बनते हैं। पहला नंबर सोलह कला संपूर्ण था, अब कोई कला नहीं रही, पतित तो सब हैं ही। तो बाप दूर देश का मुसाफिर हुआ ना, तुम आत्माएं भी मुसाफिर हो, यहाँ आके पार्ट बचाती हो। आत्मा भी मुसाफिर है, वहाँ से यहाँ आके पार्ट बचाती है। इस सृष्टि चक्र को कोई भी नहीं जानते, भले कोई कितना भी शास्त्र आदि पढ़ा हो, परंतु ये ज्ञान कोई दे नहीं सकता। बाबा समझाते, मैं इस तन में प्रवेश कर इन आत्माओं को ज्ञान देता हूँ। वह तो मनुष्य मनुष्यों को शास्त्रों का ज्ञान देते, वह हो गई भगत। सदगति दाता एक है, वही ज्ञान का सागर है। सदगति दाता एक है, वही ज्ञान का सागर है। उनको ना जाने के कारण देह अभिमान आ जाता। वह कोई ये तो समझते नहीं कि अपने को आत्मा निश्चय करो, और कोई भी ये बात नहीं कहता अपने को आत्मा निश्चय करो। आत्मा पढ़ती है, ये कोई समझाते नहीं क्योंकि देह अभिमान है। अभी दूर का मुसाफिर तो शिव बाबा को कहेंगे, जानते हो हम चौरासी का चक्र लगा चुके हैं। बाबा कहते पाँच हज़ार वर्ष पहले भी समझाया था कि बच्चे तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो, मैं जानता हूँ। तुम बच्चे अपने जन्मों को नहीं जानते, मैं जानता हूँ। गीता में आटे में लून मिसल कुछ है, वही गीता का एपिसोड, वही महाभारत की लड़ाई, वही मन मनाभव मध्याजी भव का ये ज्ञान है। माम एकम याद करो, केवल एक बाबा को याद करो। ये तीनों महामंत्र हैं। मन मना भव, मन ही मन मुझे याद करो, मध्याजी भव, वर्षे को याद करो, माम एकम याद करो। तो अब तुम बुद्धि में जानते हो कि हम स्वर्ग नई दुनिया में जाने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। प्रजा भी बनती जाएगी, तुम्हें मालूम पड़ता जाएगा कि माला में कौन-कौन पिरो सकते हैं। मालूम पड़ता जाएगा कौन-कौन एक सौ आठ की माला में पिरो सकते हैं। अगर किसको सीधा कहा जाए कि तुम नहीं आएंगे तो हार्ट फेल हो जाए। इसलिए कहा जाता पुरुषार्थ करो, अपनी जांच करो, हमारा बुद्धियोग भटकता तो नहीं। अपनी खुद ही जांच करो, हमारा बुद्धियोग कहीं भटकता तो नहीं। तुम्हारा शिव बाबा से कितना लव होता जाता। कहते हैं हम बाप दादा के पास जाते हैं, शिव बाबा से दादा द्वारा वर्षा लेने जाते हैं। ऐसे बाबा के पास तो कई बार जाएं, परंतु गृहस्थ व्यवहार को भी संभालना है। भले बहुत धनवान है, परंतु इतनी फुर्सत नहीं, पूरा निश्चय नहीं, नहीं तो मास दो मास के बाद आकर रिफ्रेश हो सकते हैं। जिनको घड़ी घड़ी कशिश हो गई, सुई पर जंक चढ़ी हुई होती है तो चुंबक खींचता नहीं। जब सुई के ऊपर जंक लगी होती है तो चुंबक अपनी ओर नहीं खींचता है। जिनका पूरा योग होगा उन्हें झट कशिश हो गई, भाग आएंगे। जिनका पूरा योग होगा झट कशिश होगी, भाग आएंगे। जितनी कट उतरती जाएगी उतना कशिश होगी। हम चुंबक से मिले। गीत है, चाहे मारो चाहे कुछ भी करो, हम दर से कभी नहीं निकलेंगे। ठुकरा दो या प्यार करो, हम आपका दर कभी नहीं छोड़ेंगे, ऐसा गायन आता है। परंतु अवस्था तो पिछाड़ी में होगी, कट निकली हुई होगी तो वो अवस्था होगी। बाबा कहते हे आत्माएं मन मना भव, रहो भले अपने गृहस्थ व्यवहार में। ऐसे नहीं कि यहाँ भाग कर आके बैठ जाना है, सागर के पास बादलों को आना है रिफ्रेश होने के लिए, फिर सर्विस पे जाना है। बंधन जब क्लास हो तो सर्विस पे जा सकें, बंधन क्लास हो तो सर्विस पे जा सकें। माँ बाप को अपने बच्चों को संभालना है, बाबा की याद में रहना है, पवित्र रहना है। बाबा ने समझाया अनेक प्रकार के विघ्न ज्ञान यज्ञ में पड़ते हैं। कहते ईश्वर तो समर्थ है, फिर विघ्न क्यों? मनुष्यों को पता ही नहीं रावण भगवान से भी तीखा है। मनुष्यों को पता नहीं कि रावण भगवान से भी तीखा है। उनकी राजाई छीनी जाती है तो अनेक प्रकार के विघ्न पड़ते हैं। ड्रामा प्लान अनुसार फिर भी विघ्न पड़ेंगे। शुरुआत से लेके पतितों के विघ्न पड़ते हैं। शास्त्रों में लिख दिया श्री कृष्ण को 16,108 पटरानियां थी, सर्प ने डसा, राम की सीता चुराई गई। अब रावण स्वर्ग में कहाँ से आए? झूठ तो बहुत है। कहते विकार बिगर बच्चे कैसे होंगे? उनको पता ही नहीं। जो वर्षा लेने वाले होंगे वही आकर के समझेंगे, जो वर्षा लेने वाले हैं वही आकर समझेंगे। तो इस ज्ञान यज्ञ में असुरों के विघ्न पड़ते हैं। पतित को असुर कहा जाता है, है ही रावण संप्रदाय। अब तुम संगम पर हो, रावण राज्य से किनारा कर लिया।
फिर भी कुछ लेश आती रहती है। ये बुद्धि में ज्ञान है कि हम जा रहे हैं, थोड़ा बहुत इफ़ेक्ट आता रहता है। बुद्धि में ज्ञान है कि हम जा रहे हैं, बैठे तो यहाँ ही हैं। बुद्धि में ज्ञान है कि अब हमें वापस घर जाना है। ये छीछी दुनिया कब्रिस्तान बननी है। भिन्न भिन्न पॉइंट से समझाया जाता। वास्तव में एक ही पॉइंट है, मन मना भव। मुख्य पॉइंट है मन मना भव। कितनों की चिट्ठियाँ आती हैं, बाबा हम बांधेली हैं, एक द्रौपदी तो नहीं है, हज़ारों हो जाएंगी। अब तुम पति दुनिया से पावन दुनिया में ट्रांसफ़र हो रहे हो, तो कल्प पहले जो फूल बने होंगे वो ही निकलेंगे। गार्डन ऑफ अल्लाह की यहाँ स्थापना हो रही है। सतयुगी बगीचा बन रहा है, जो गार्डन ऑफ अल्लाह है उसकी स्थापना हो रही है। कोई कोई तो ऐसे अच्छे अच्छे फूल होते हैं जो देखने से ही आराम आ जाता है। नाम ये किंग ऑफ फ्लावर, पांच रोज से रखा हो तो भी खिला रहेगा, खुशबू फैलती रहेगी। यहाँ भी जो बाबा को याद करते हैं, याद दिलाते हैं, उनकी खुशबू फैलती है। जो खुद याद में रहते हैं, औरों को याद दिलाते हैं, उनकी खुशबू फैलती है, सदा खुश रहते हैं। ऐसे मीठे मीठे बच्चों को देख बाबा हर्षित होते हैं। उनके आगे बाबा की ज्ञान डांस बहुत अच्छी होती है। जो याद में रहते हैं, औरों को याद दिलाते हैं, उनके सामने बाबा की ज्ञान डांस बहुत अच्छी होती है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार। पहली पॉइंट है, ज्ञान योग में मजबूत बनना है। अगर कोई बंधन नहीं तो बंधनों में जानबूझ के फंसना नहीं, बाल ब्रह्मचारी होकर रहना है। अब हमारी चढ़ती कला है, बाबा हमारे सारे दुख दूर करने, श्राप मिटाए, वर्षा देने आए हैं। बाप और वर्षे को याद कर अपार खुशी में रहना है। जांच करनी है हमारा बुद्धियोग कहीं भटकता तो नहीं। अपनी बुद्धियोग की जांच स्वयं करनी है, हमारा बुद्धियोग कहीं भटकता तो नहीं। वरदान है स्वमान में स्थित रहे, देह अभिमान को समाप्त करने वाले सफलता मूर्त भव।
स्वमान में स्थित रहे, देहाभिमान को समाप्त करने वाले सफलता मूर्त भव। जो बच्चे स्वमान में स्थित रहते हैं वो बाबा के हर फरमान का सहज ही पालन कर सकते हैं। स्वमान भिन्न भिन्न प्रकार के देहाभिमान को समाप्त कर देता है। स्वमान भिन्न भिन्न प्रकार के देहाभिमान को समाप्त कर देता है, लेकिन जब स्वमान से स्वयं शब्द भूल जाता है और मान शान में आ जाते हैं तो एक शब्द की गलती से अनेक गलतियां होने लगती हैं। इसलिए मेहनत ज़्यादा, प्रत्यक्ष फल कम मिलता है। लेकिन सदा स्वमान में स्थित रहो तो पुरुषार्थ व सेवा में सहज ही सफलता मूर्त बन जाएंगे। स्वमान में स्थित रहेंगे तो पुरुषार्थ व सेवा में सहज ही सफलता मूर्त बन जाएंगे। स्लोगन है, तपस्या करनी है तो समय को बचाओ, बहाना नहीं दो। तपस्या करनी ही है ये हम दृढ़ संकल्प करें तो उसके लिए समय को बचाना है, बहाना नहीं देना, क्या करें टाइम ही नहीं मिलता। आज हम सब अपने बहानों को सदाकाल के लिए विदाई दे देंगे। क्या करें, बहुत बिजी हैं, क्या करें, टाइम ही नहीं मिलता, आदि आदि जो भी बहानेबाजी हम करते हैं अब उसे समाप्त कर दृढ़ संकल्प करेंगे, मुझे तपस्या करनी है। वक्त निकाल कर, चाहे हम 20-20 मिनट के लिए ही बैठे हैं मेडिटेशन के लिए, तप करना है, खुद को निखारना है, स्वमान में स्थित हो जाएं। मैं सफलता मूर्त आत्मा हूँ।
ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने, उसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।